दो न्यूज़ हैं, ध्यान से देखिए। पहली खबर है दिसंबर 2022 की। उस समय जो अमेरिका के एनवॉय थे India में, उन्होंने ये स्टेटमेंट दिया था that trade deal between India and USA is off the table. और आज मई 2024 में जो फिलहाल यूएसए के एनवॉय हैं भारत में, उन्होंने ये स्टेटमेंट दिया है Washington is now ready to discuss the preferential trade deal with India. Now वैसे तो ये अपने आप में ही एक बहुत ही बड़ा यू टर्न बन जाता है कि सडनली कैसे अमेरिका, जो कि डेढ़ साल पहले तक India के साथ trade डील को साइन नहीं करना चाहता था, वो आज साइन करने में इंटरेस्टेड है। लेकिन वैसे भी ये बहुत बड़ी डेवलपमेंट इसलिए बन जाती है because America आम तौर पे किसी भी कंट्री के साथ FTAs साइन करता ही नहीं है। आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं, इन्हीं के द्वारा दिया गया स्टेटमेंट है कि वॉशिंगटन में आम तौर पे फ्री trade अग्रीमेंट्स के लिए कोई बहुत बड़ी एपेटाइट नहीं है, लेकिन इनका ये मानना है कि India के साथ ये लोग एक प्रेफरेंशियल trade अग्रीमेंट को साइन कर सकते हैं। बात करेंगे दोस्तों इन दोनों ही खबरों के बारे में, क्या उस समय परिस्थितियां थी कि अमेरिका ने ये वाला स्टेटमेंट दिया और आज ऐसी क्या परिस्थितियां बन चुकी हैं कि अमेरिका इस तरह का स्टेटमेंट दे रहा है, एंड ऑल्सो डिस्कस करेंगे कि India की इस चीज़ को लेकर स्ट्रैटेजी क्या होनी चाहिए। आइए शुरू करते हैं मेरे साथ। मेरा नाम है अनिरुद्ध। यदि आप लोग हमें फॉलो करना चाहते हैं, हमारे लेक्चर्स के अपडेट्स को प्राप्त करना चाहते हैं, तो यहाँ पर दिए गए टेलीग्राम चैनल्स के माध्यम से ऐसा कर सकते हैं। आगे बढ़ने से पहले बताना चाहूँगा कि 8 जून यानी कि आने वाले रविवार के दिन Unacademy आपके लिए लेकर आ रहा है India का सबसे बड़ा स्कॉलरशिप टेस्ट। अगर आप इस टेस्ट में एनरोल करते हैं, लाइव आकर के टेस्ट में पार्टिसिपेट करते हैं और अच्छे मार्क्स लेकर आते हैं, तो Unacademy की तरफ से आपको कई सारे स्कॉलरशिप्स और कई सारे इनाम जीतने का मौका भी मिल सकता है। ऑल राइट, सो सबसे पहले दिसंबर 2022 के जो स्टेटमेंट है उसको देख लेते हैं और उस टाइम के जो हालात हैं उसको समझ लेते हैं। उस समय अमेरिका की जो एनवॉय थी भारत में, उन्होंने कहा that trade deal between India and USA is definitely off the table. क्या कारण था उस समय ऐसा स्टेटमेंट क्यों दिया गया था? देखिए, नंबर वन, उस समय यूएसए India का लार्जेस्ट ट्रेडिंग पार्टनर था, व्यापार वैसे भी ठीक ठाक चल रहा था, तो उनको लगा कि हमें FTA करने की आवश्यकता नहीं है। नंबर टू, ये जो FTA दोनों देशों के बीच में करने का जो आइडिया था, जो ये विचार था, ये असल में यूएसए का जो पुराना प्रशासन था, ट्रंप सरकार का प्रशासन था, उनके द्वारा इस विचार को सामने रखा गया था। बाइडन गवर्नमेंट ये करने में बहुत इंटरेस्टेड नहीं थी। ये भी एक बड़ा कारण था कि उनको लगा कि हमें ये FTA वगैरह India के साथ साइन नहीं करना है। लेकिन जो सबसे बड़ा रीज़न था जो कि अमेरिका उस समय दे रहा था, अमेरिका ये मानता था कि India के जो trade बैरियर्स हैं ये बहुत ज़्यादा रिस्ट्रिक्टिव हैं, जिसकी वजह से अमेरिका यूज टू थिंक कि मान लीजिए हम लोग यहाँ पर एक trade अग्रीमेंट को साइन कर लेते हैं, कहीं ऐसा ना हो कि उस trade के चलते India तो अपने एक्सपोर्ट्स अमेरिका में बढ़ा सके, लेकिन अमेरिका वाले जो लोग हैं वो India में अपने एक्सपोर्ट्स को ना बढ़ा सकें। ये उसी समय के आसपास की रिपोर्ट है, नवंबर 2022 के आसपास की रिपोर्ट है।
और अमेरिका की एक्सपोर्टर्स एसोसिएशन ने ये कहा कि India की तो जो क्वालिटी कंट्रोल की नॉर्म्स हैं ये भी बहुत ज़्यादा हैं, इनके जो टैरिफ स्ट्रक्चर हैं ये भी बहुत ज़्यादा हैं, हम अपना बहुत सारा सामान बेसिकली India में भेज ही नहीं सकते हैं, फिर भले वो फुटवेयर हो, टॉयज़ हों, कई सारे ऐसे अलग-अलग सेक्टर्स का नाम यहाँ पे लिया गया था। ये सारी कहानी उस समय हुई और India ने भी दोस्तों अगले ही महीने जवाब दे दिया था जनवरी 2023 में कि ठीक है, आप हमारे साथ FTA साइन करना नहीं चाहते तो हम भी आपके साथ FTA साइन करने में कोई बहुत ज़्यादा इंटरेस्टेड नहीं है। India rules out FTA with USA for now. और ये स्टेटमेंट हमारे जो व्यापार के मंत्री हैं मिस्टर पीयूष गोयल, उनके द्वारा पब्लिकली इस स्टेटमेंट को दिया गया था। बल्कि India ने व्यापार करने के लिए कुछ और भी शर्तें थी, कुछ और भी टर्म्स एंड कंडीशंस थी जिनको यहाँ पे लगाना शुरू कर दिया था। नंबर वन, India ने कहा हमें ज़्यादा मार्केट एक्सेस चाहिए अमेरिका में क्योंकि हम हमारा एक्सपोर्ट वहाँ पर बढ़ाना चाहते हैं। नंबर टू, India ने सबसे बड़ी डिमांड जो कि यहाँ पे करी थी, India ने बोला कि अमेरिका को जो आपने जीएसपी का स्टेटस जो कि पहले भारत को मिला हुआ था, जो कि ट्रंप सरकार के द्वारा हटा दिया गया था, उसको वापस से रिस्टोर किया जाए, उसको वापस से बहाल किया जाए। जीएसपी स्टेटस क्या था दोस्तों? अंडर द जीएसपी स्टेटस, इसकी फुल फॉर्म है जनरलाइज्ड सिस्टम ऑफ प्रेफरेंसेस। ये वाले स्टेटस के तहत बेसिकली India के कई सारे ऐसे प्रोडक्ट्स थे जो कि अमेरिका में जाते थे, जिनके ऊपर बहुत ही कम ड्यूटीज़ या बहुत ही कम एक्सपोर्ट ड्यूटीज़ को लगाया जाता था। तो इसमें स्टील हुआ, एल्यूमिनियम हुआ, मेनली हमारे जो मेटल्स थे ये वहाँ पे जाते थे, और टेक्सटाइल का जो हमारा पार्ट मटेरियल था, ये वाले बहुत सारे आइटम्स अमेरिका में ड्यूटी फ्री एंट्री ले पाते थे। लेकिन जब ट्रंप सरकार के द्वारा ये वाला जीएसपी स्टेटस India से हटा लिया गया था तो India के ऑलमोस्ट पाँच से छः बिलियन डॉलर के आसपास के जो एक्सपोर्ट्स थे वो नेगेटिवली इंपैक्ट हुए थे। तो India ने सबसे पहले कहा कि ये वाला जो स्टेटस है इसको भी रिवोक किया जाए। बाय द वे, इसका जो लेटेस्ट अपडेट है, अभी तक जो बाइडन सरकार है इसके द्वारा इस जीएसपी स्टेटस को वापस रिस्टोर नहीं किया गया है। और आज दोस्तों हम लोग देख रहे हैं कि अमेरिका के जो फिलहाल यूएस एम्बेसडर टू India हैं, उन्होंने बोला है कि Washington is now ready to discuss the preferential trade deal with India. इन्होंने यहाँ पे रीज़न क्या दिया है? रीज़न बड़ा सिंपल है। इनका ये मानना है कि हम लोग बेसिकली चाइना को रिप्लेस करना चाहते हैं और अमेरिका में हम चाहते हैं कि जो सामान हम लोग चाइना से मंगवाते थे वो सामान आज की घड़ी में हम लोग India से मंगवाने लग जाएं। और ऑब्वियसली इनका ये कहना है कि India तेज़ी से एक लो कॉस्ट प्रोड्यूसर की तरह उभर के आ रहा है, specially in areas like electronics and in areas like clean energy, जिसमें कि आप इलेक्ट्रिक व्हीकल ले लीजिए, सोलर सेल्स में जो हम लोग फोटोवोल्टिक सेल्स देखते हैं वो ले लीजिए। इनका ये मानना है कि ये सारे के सारे एरियाज में जो सामान हम लोग चाइना से मंगवाते थे वो सामान हम लोग आज की डेट में India से मंगवाना चाहते हैं। इन्होंने बहुत ही बड़ा स्टेटमेंट दिया। इन्होंने कहा कि अगर हमें India से क्वालिटी सोलर सेल्स मिलने लग जाएं, अच्छे इलेक्ट्रिक व्हीकल्स मिलने लग जाएं और ये सारे के सारे कंपोनेंट्स हम लोग India से प्रोक्योर करने लग जाएं, तो वो समय दूर नहीं होगा जब अमेरिका में सेमीकंडक्टर्स भी भारत के होंगे और अमेरिका में जो एयर कंडीशनर्स लगे हुए हैं वो भी हम लोग India से ही मंगवा रहे हों। और ये भी अगर आप देखें तो जस्ट अभी 15 दिन पहले की ही तो बात है, अमेरिका के द्वारा चाइना के ऊपर भारी मात्रा में मोटे तरीके से उनके कई सारे सामान के ऊपर इंपोर्ट ड्यूटीज़ को बढ़ा दिया गया था। इन्हीं सारे सामान की हम बात कर रहे हैं, इलेक्ट्रिक व्हीकल्स हुए, क्रिटिकल मिनरल्स हुए, steel, aluminium, semiconductor, solar, photovoltaic cells हुए, इन सभी चीज़ों के ऊपर ये सारा का सारा सामान जो कि ऑलमोस्ट 18 बिलियन डॉलर के आसपास का सामान चाइना से अमेरिका में आता था, इसके ऊपर भारी मात्रा में शुल्क लगा दिया गया था। आप यहाँ पे देख सकते हैं मई 14 2024 की ये खबर है। अमेरिका ने कहा था we are not going to let China flood our market, और इसीलिए आज वो India के पास आ पहुंचे हैं because they feel कि India से हम ये वाला सामान ऑब्वियसली सस्ते दाम में प्रोक्योर कर सकते हैं। इनफैक्ट अमेरिका ने चाइना के कई सारे सामान जिसमें कि जैसे सेमीकंडक्टर्स हुए, इलेक्ट्रिक व्हीकल्स हुए, इस पे तो शुल्क बहुत ही ज़्यादा बढ़ा दिया है। इलेक्ट्रिक व्हीकल्स के केस में 100% कर दिया है, सेमीकंडक्टर्स के केस में 50% कर दिया है। तो ये ऑब्वियसली चाइना की इन सभी इंडस्ट्रीज़ को बहुत ही ज़्यादा हर्ट करने वाला है। ना ये तो समझ आता है कि अमेरिका का यहाँ पे टारगेट क्या है, मोटिव क्या है, इंटेंशन क्या है। ऑब्वियसली वो चाइना को रिप्लेस करना चाहते हैं भारत से। सुनने में बहुत अच्छा लगता है, लेकिन दोस्तों यहाँ पर भारत को भी एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ का ध्यान रखना होगा। वो क्या है? मान लीजिए कि हम लोग अमेरिका के साथ एक trade अग्रीमेंट को साइन कर लेते हैं। अभी आपको मालूम होगा कि India का अमेरिका के साथ trade सरप्लस चलता है। इनफैक्ट केवल अमेरिका के साथ ही टॉप 10 जो हमारे ट्रेडिंग पार्टनर्स हैं उन सब में से केवल एक अमेरिका ही है जिसके साथ भारत का trade सरप्लस चलता है। मायने कि हम लोग जितना सामान अमेरिका को भेजते हैं उससे कम सामान हम लोग अमेरिका से इंपोर्ट करते हैं। आंकड़ों की बात करें तो India अमेरिका को 77 बिलियन डॉलर का सामान भेजता है और हम लोग इंपोर्ट उनसे 41 बिलियन डॉलर के आसपास का करते हैं। तो कहीं ऐसा ना हो कि इस trade अग्रीमेंट साइन करने के बाद अमेरिका का बहुत सारा सामान भारत में आने लगे और हमारा जो trade सरप्लस है वो trade डेफिसिट में तब्दील हो जाए। तो India needs to be very very careful to make sure कि ओके, trade अग्रीमेंट को तो हम लोग साइन कर सकते हैं या बातचीत कर सकते हैं, लेकिन ऐसा ना हो कि कहीं अमेरिका का सामान इंडियन मार्केट को फ्लड करने लग जाए। बिकॉज प्रॉब्लम India के केस में सिर्फ अमेरिका नहीं दोस्तों, India के केस में जो प्रॉब्लम है वो चाइना से भी हमें देखने को मिल सकती है। जैसे ही अमेरिका के द्वारा चाइना के साथ ये इतने बड़े व्यापार युद्ध को शुरू किया गया, कहा जाता है कि चाइना अपना बहुत सारा सामान, इनफैक्ट चाइना अपना बहुत सारा लो क्वालिटी सामान India में डंप कर सकता है। तो India को बड़ा ध्यान रखना होगा कि हमारा जो भी अग्रीमेंट हम लोग साइन कर रहे हैं, this should be definitely beneficial for the exporters and overall इससे ऐसा ना हो कि कहीं हमारा जो trade डेफिसिट है ये यहाँ पे बढ़ जाए, because China already भारत के लिए एक बहुत बड़ा चैलेंज बना हुआ है। तो ये काफ़ी कॉम्प्लेक्स है सिचुएशन, देखते हैं कैसे प्रोसीड करते हैं। आज तो केवल अमेरिका के ही द्वारा स्टेटमेंट दिया गया है, it remains to be seen कि India इस चीज़ को किस तरीके से टैकल करता है। We can probably expect a statement on this by the new government जो कि India में आएगी अगले महीने। हम लोग डेफिनेटली इसको लेकर कोई ना कोई अपडेट यहाँ पे एक्सपेक्ट कर सकते हैं। बाकी दोस्तों आप लोग क्या सोचते हैं, भारत की क्या स्ट्रैटेजी होनी चाहिए with respect to this trade agreement, हमें डेफिनेटली बताएं कमेंट सेक्शन में। जाने से पहले दोस्तों बताना चाहूँगा कि Unacademy के लर्नर्स ने 2023 के एग्जामिनेशन में भी बहुत ही शानदार परफॉर्मेंस करके दिखाया है। अगर आप भी अपनी तैयारी हमारे साथ जुड़ करके शुरू करना चाहते हैं तो हमारे सेंटर्स नई दिल्ली के Karol Bagh में, नई दिल्ली के Mukherjee Nagar में और उत्तर प्रदेश के प्रयागराज में आ चुके हैं। इन सभी सेंटर्स में हम लोग आपके लिए फाउंडेशन कोर्सेज को लॉन्च कर चुके हैं और ये नए नए कोर्सेज भी लॉन्च होते रहते हैं। अगर आपको इनमें ज्वाइन करना है तो आप कर सकते हैं, because इन कोर्सेज में हम लोग आपके लिए along with G S, C SAT, essay writing, current affairs coverage, test series, educators interaction, one is to one mentorship, सभी चीज़ें भी अवेलेबल करवाते हैं। कोई भी डाउट है सेंटर को विजिट कीजिए या फिर नीचे दिए गए फ़ोन नंबर्स पर आप लोग फ़ोन भी कर सकते हैं। Thank you so much for listening, stay tuned and stay safe.